कुछ लोगों द्वारा की जाएगी और राजनीति भी की जाएगी इस पर।
अमित, इस बारे में क्या जानकारी है कि फतेहगढ़ साहिब से जब चले किसान और किसानों का जत्था जब चला, अभी कहां तक पहुंचा है?
इस समय राजनीति
क्या इस बारे में कोई अपडेट मिल पा रहा है? कहां पर मौजूद है, कहां तक पहुंचा है, कब तक शंभू बॉर्डर तक तमाम किसान आ सकते हैं, अब कैसी स्थिति रहेगी आगे?
देखिए, इस समय जो है वो पहुंचने वाले हैं वहां पर। किसान नेताओं से लगातार बातचीत हो रही है। जब हम सुबह भी लाइव कर रहे थे तो मैंने बोला था कि लगातार केंद्र सरकार जो है वो उनसे बातचीत कर रही है। दस बजे एक बैठक भी हो सकती है, कुछ लोगों को बुलाया भी जा सकता है। सरकार उनकी तरह से उनकी चीज़ों को देखने की कोशिश कर रही है, समझने की कोशिश भी कर रही है, क्योंकि उनको मालूम है कि पिछले दो, जो दो साल पहले जो हुआ, पिछला जो समय बीता वो बहुत ही ज़्यादा परेशानी का सबब बना रहा आम लोगों के लिए, क्योंकि आपस के मुद्दे तो सुलझ जाएंगे, जिनका कोई लेना देना नहीं इस चीज़ से, उनकी परेशानी को भी आ, समझने की कोशिश करनी चाहिए दोनों पक्षों को। तो ये आ, एक तरीका है कि अभी वो वहाँ वहाँ से आ, जो है वो निकले हैं, वो अपनी भीड़ को नियंत्रण करें। वो अभी धीरे धीरे आ रहे हैं, कह रहे हैं कि बहुत बड़ा हुजूम है, जो हमारे लोग वो उनके साथ चल रहे हैं, वो कह रहे हैं कि बड़ा हुजूम है और वो लोग धीरे धीरे पहुंच रहे हैं, लेकिन अपनी जो नेता हैं उनको अपनी जो पूरी उनकी उनका जो ग्रुप है उसको साथ लेके चले, उनको देखे कि कोई शरारती तत्व उसमें अगर भीड़ में शामिल हो जाता तो एक बड़ी वारदात, एक बड़ी घटना को जो है वो अंजाम दे सकता है।
जी
यही पीछे भी हुआ, कई ऐसे इंसिडेंट हुए और फिर उसके बाद उन्होंने आके किसान नेताओं ने कहा भी कि ये लोग हमारे नहीं थे, ये लोग कौन है हमें नहीं पता। ये पूरा जो है एक एक ग्रुप इस, इस तरह से काम करता है शरारती तत्वों का कि वो इसी भीड़ की शक्ल ले लेते हैं और फिर अपने तरीके से भीड़ को चलाने की कोशिश करते हैं, उसके इमोशन से खेलते हैं, वहां इंस्टिगेट करते हैं लोगों को।
जी।
तो वो इंस्टिगेट ना कर पाए इसलिए किसान नेताओं को आना जरूरी है। धीरे धीरे वो लोग पहुंच जाएंगे, एक घंटे के अंदर अंदर किसान नेता यहां पर पहुंचेंगे जरूर।
एक घंटे के अंदर अंदर शंभू बॉर्डर पर पहुंच जाएंगे किसान, ऐसी संभावना है।
लगातार उनकी बातचीत केंद्र सरकार से हो रही है।
अमित, आप हमारे साथ बने रहिए।
जी।
आपके मजबे को।
ठीक, अमित लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, लेकिन एक बार फिर मैं जानकारी दे दूं, जो Zee News के तमाम दर्शक हैं वो इस वक्त Zee News की स्क्रीन देख रहे होंगे और लगातार हम उनको मैप भी दिखा रहे हैं, साथ ही उनकी सहूलियत के लिए ये बताने की कोशिश कि अगर आपको किसी रास्ते से दूसरे रास्ते पे जाना है, मान लीजिए दिल्ली से सोनीपत, पानीपत, करनाल कैसे जा सकते हैं आप, वो भी हम आपको बता रहे हैं कि सोनीपत, पानीपत और करनाल क्या विकल्प आप चुन सकते हैं, सिग्नेचर ब्रिज पर आपको जाना चाहिए या फिर नहीं, इस वक्त आप डीएनडी पर जा सकते हैं या फिर नहीं, ये तमाम बातों का जिक्र लगातार हम कर रहे हैं और वो मैप के जरिए हम आपको बता रहे हैं। इस वक्त डीएनडी दिल्ली से नोएडा आने की तरफ का जो पूरा लेन है वो भरा हुआ है, ट्रैफिक यहां पर काफी नजर आ रहा है। फिल्म सिटी से नोएडा गेट तक पूरा एरिया इस वक्त ब्लॉक नजर आ रहा है। भारी ट्रैफिक जाम की जो समस्या है वो है। गाजीपुर बॉर्डर का जो इलाका है पूरा यहां पर भरा हुआ है।
और साथ ही आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको हम विकल्प लगातार बता रहे हैं कि आप कौन सा रास्ता चुन सकते हैं। साथ ही दिल्ली एयरपोर्ट की तरफ से भी एक एडवाइजरी जारी की गई है कि आप एयरपोर्ट मेट्रो का इस्तेमाल करें। टी वन और टी थ्री के लिए आप मेट्रो से ही जा सकते हैं। लेकिन अमित, कई बार लोगों की सहूलियत के अनुसार वो अपने खुद के वाहन से जाते हैं या फिर पब्लिक ट्रांसपोर्ट यानी कि कैब के माध्यम से जाते हैं, लेकिन अभी फंसे हुए हैं दिल्ली के अंदर। और इन बातों को भी किसान नेताओं को समझना होगा कि अगर वो इस तरह के प्रदर्शन का ऐलान करते हैं तो ये मुसीबतें दिल्ली एनसीआर के और पूरे देश के लोग झेलते हैं। और अब उनको शायद सामने आना भी चाहिए, उन्हें बताना भी चाहिए कि आखिर वो शांति से प्रदर्शन करने की बात कह तो चुके हैं, लेकिन ये लोग कौन हैं जो लगातार आकर उपद्रव करने की कोशिश करते हैं हर बार हर बॉर्डर्स पर।
बिल्कुल आप सही कह रही हैं, क्योंकि देखिए कम्युनिकेशन बिल्कुल सीधा होना चाहिए। अगर आप लोग आ रहे हैं और आप जो है इसको लीड कर रहे हैं तो आप सामने चलिए, आप चलिए और फिर भीड़ को नियंत्रण में रखिए, क्योंकि नेता की जो काबिलियत है वो यही होती है कि वो पूरी जो उसके साथ हुजूम चलता है उसको नियंत्रण में रखता है और वो पूरा हुजूम उसकी बात सुनता है। लेकिन उससे पहले ही इस तरह का माहौल अगर यहाँ बन गया और फिर अलग तरह की तस्वीरें यहाँ से निकल के आने लगी तो फिर दोनों ही तरफ डीरेल होगा। प्रशासन पर भी ये आएगा कि ये लोग आपने बल प्रयोग किया और दूसरी तरफ किसान नेताओं पर भी आएगा कि उन्होंने कोई भी जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं समझी और वो इस भीड़ को कौन है या तो इन्फॉर्म करते कि हम लोग यहाँ नहीं पहुंचे, सारे किसान नेता सारे जत्थेबंदियां हमारे साथ हैं, हम लोग इकट्ठे पहुंचेंगे, ये लोग कौन है, आप इन पे कार्रवाई करिए, वो चाहे पुलिस प्रशासन पंजाब का हो चाहे वो हरियाणा का हो, तो उनसे बातचीत करें। तो किसी भी तरह की शक्ल जो है वो kisan andolan से बाहर नहीं आनी चाहिए। किसानों की बात है तो किसानों की बात रखनी चाहिए और कोई बात सामने नहीं आनी चाहिए। कल भी हमने शाम, शाम में जाके देखा, एक्सक्लूसिव इनपुट हमारे पास था, जिस तरह के नारे वहां लगे हुए थे तो वो नारे जो है वो kisan andolan से बिल्कुल परे थे, उनका कोई लेना देना ही नहीं था। तो उनके आने से पहले ही उस तरह के शरारती तत्व जो पहले माहौल खराब कर चुके हैं और पहले इतनी वायलेंस दिखा चुके हैं देश और दुनिया को, शर्मसार होती है तस्वीर जब जाती है इस तरह की दुनिया में, लोग देखते हैं और वो फिर डरते हैं कि क्या भारत में इस तरह का माहौल है, इस तरह के लोग रह रहे हैं। तो ये तस्वीर नहीं बचानी चाहिए, वहां पर इस तरह की तस्वीर नहीं दिखानी चाहिए, नहीं पहुंचानी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर इस समय रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात है। जिस तरह से किसान नेता ने जो है सरवन सिंह पंधेर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी, उसने कहा कि शांति प्रिय हैं, शांति तरीके से आएंगे, शांति तरीके से जाएंगे, तो फिर वो चीजें भी दिखनी भी चाहिए ऑन ग्राउंड।
अमित, एक बड़ी दुविधा की बात है कि इस बात की रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा, ये तो बड़ा सवाल है, क्योंकि इसके पहले जब किसान नेता प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे उन्होंने बोला कि हमने दिल्ली जाम नहीं की, हमने इलाका जाम नहीं किया, बल्कि ये पुलिस की कार्रवाई है, सरकार की कार्रवाई है, उन्होंने कीले लगाई हैं, उन्होंने बैरिकेड्स लगाए हैं, उन्होंने ये दिल्ली जाम की है।
सिर्फ जो है वो
यहां पर एक दूसरे पर आप देख रहे हैं आरोप प्रत्यारोप का दौर भी लगातार जारी है। जनता परेशान है, लेकिन कौन जिम्मेदार है ये किसी को नहीं पता।
देखिए, मैं आपको बता दूं कि पिछली बार भी आप भी रिपोर्टिंग कर रहे थे, हम भी रिपोर्टिंग कर रहे थे, पिछली बार भी यहीं से लोग निकले थे और इतनी वायलेंस हुई, तो उससे तो सबक लेना चाहिए कि हम अपनी भीड़ को नियंत्रण में रखें।
जी।
और ये सरकार तो उस तरह के जो है वो कदम उठाएगी, क्योंकि उन्होंने देखा कि किस तरह से आप लाल किले पर चढ़ गए, इतनी बड़े प्रतिष्ठा वाली जगह पर आप चढ़ के आप जो है एक धार्मिक वहां पर झंडा लगा देते हैं, तो फिर इतनी भीड़ उधर पुलिस वालों के साथ जिस तरह से वो वहां पर अटैक किया गया पुलिस वालों पर, कौन लोग थे कोई नहीं मालूम, कोई भी भीड़ की शक्ल में कुछ भी बन के सामने आ सकता है, बड़ी प्लानिंग से आ सकता है, क्योंकि चाहते हैं देश विरोधी लोग कि देश का माहौल खराब हो।
हम्म। हम्म।
वो छोटे छोटे मुद्दों पे जो है वो पूरे दुनिया को तस्वीर दिखाना चाहते हैं कि देश का माहौल खराब है, देश के लोग जो जिस जिस तरह से अपनी तस्वीर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं उनकी वो वैसी तस्वीर जो है वो नहीं बननी चाहिए जिस तरह से दो साल पहले बनी, पूरी दुनिया ने देखा, पूरी दुनिया में ये तस्वीर सामने आई। इस तरह से काफी चीजों का नुकसान है। और अब जिस तरह से सड़कें बंधक बनी है, क्योंकि कॉल लिया गया है, कॉल लेने पर तो प्रशासन जो है प्रिवेंटिव मेजर्स में रखेगा ही, और अगर आप जो इस तरह के कोई बड़ी रैली करेंगे तो आपके साथ भी तो कुछ कुछ ना कुछ हो सकता है, शरारती तत्व आपको भी नुकसान पहुंचा सकते हैं, उसके लिए भी पुलिस ही जिम्मेदार होगी, प्रशासन ही जिम्मेदार होगा, तो उनको अपने तरीके से प्रिवेंटिव मेजर लेने पड़ेंगे।
जी।
तो वो प्रिवेंटिव मेजर्स लेने के लिए ही इस तरह की पूरी जो है वो यहाँ पर बंदोबस्त किया गया है। अगर वो नहीं करेंगे तो वैसी तस्वीर दो साल पहले फिर दिखाई देगी। और देखिए कि वो छब्बीस जनवरी का दिन था, कितना बड़ा दिन होता है भारत के लिए, उस दिन इस तरह की तस्वीर दिखाई गई। तो इसी को लेकर प्रिवेंटिव मेजर्स लेकर यहां पर जो है वो बंदोबस्त किया गया है, दिल्ली के बॉर्डर्स पर बंदोबस्त किया गया दिल्ली पुलिस ने, क्योंकि आप किसी भी तरह से किसी हर हर व्यक्ति को कंट्रोल नहीं कर सकते, एक ग्रुप का जो लीडर है वही कर सकता है।
बिल्कुल।
तो यहां कौन किस मंशा से आ रहा है ये कोई नहीं जानता।
अमित, ये उन किसान नेताओं को समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि वो ये खुद भी मानते हैं कि कई बार ऐसे उपद्रव जो होते हैं वो असामाजिक तत्व करते हैं। दो साल पहले की अगर हम बात करें तो खबर तो यहां तक भी आई थी कि जो खालिस्तानी समर्थक हैं वो भी इस भीड़ में घुसकर देश को बदनाम करने की कोशिश करते नजर आए थे। अब इस तरह के अगर आरोप लगेंगे तो किसान बदनाम होगा और ये किसान नेताओं को समझना चाहिए। अमित।
बिल्कुल, देखिए बाकायदा उस, उस पूरे आंदोलन में टेंट लगा हुआ था, उनकी तस्वीरें लगी हुई थी जो कि विवादित थी, वो हम आ, हमने सारी तस्वीरें दिखाई, उसमें आ, जो है लोगों को भड़काने की कोशिश की जा रही थी, किसान नेता बार बार उनसे आ, दूरी बना रहे थे, फिर भी वो लोग बीच में आ, जो है वो इन्वॉल्व होके वो ऐसी तस्वीर दिखाने की कोशिश कर रहे थे।
हम्म।
उन्होंने वहां पर खालिस्तान के टेंट लगाए हुए थे। और अभी भी जो मैं कल आपको तस्वीरों बता रहा हूँ, जो जी मीडिया नेटवर्क ने जाते ही भांप लिया और ये क्या तस्वीर है, उस तरह के विवादित आ, जो है आ, समर्थकों के जो है नाम लिखे हुए थे वहां पर। और ये सारी चीजें जो हैं ये एक अलग तस्वीर दुनिया के आगे समझाती है और ये भी बताती है कि भारत में लोग एक नहीं है। अगर इस तरह की तस्वीर बतानी है दुनिया में, ये जाके बोलना है कि भारत के लोग एक नहीं है और इस तरह का जो एजेंडा है वो चलाना है और जो मूल्य, जो जो मेन एजेंडा है, जो मुख्य एजेंडा है वो नहीं आप उस पर बात करना चाहते हैं और अपने जो आंदोलन को किसी और दिशा में मोड़ देते हैं।
हम्म।
पिछली बार क्या हुआ, इसी तरह से जो है समझौता हुआ, जब चीजें जो है वो बैठ के टेबल पर बात हुई, टेबल पर बात हुई कि एक कमेटी बनेगी, अभी उसी को लेकर जो है फिर विवाद शुरू हो गया। तो सिर्फ मुद्दों पे, मुख्य मुद्दों पे बात होनी चाहिए। भीड़ को भी ये समझना चाहिए जो सामने आई है कि अपने देश की बात है, देश के जो विकास की बात है, किसानों की बात है, जवानों की बात है और एक दूसरे से जुड़े हुए हैं सारे लोग।
जी।
हर कम्युनिटी, हर जो वर्ग है हमारी सोसाइटी का एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। अभी जितने भी यहाँ पर आपने ट्रक्स रोके होंगे, आपने जितने भी जो है वो गाड़ियाँ जो ट्रांसपोर्ट की रुकी होंगी, उनमें कोई खाद्य पदार्थ जा रहा होगा, पेरिशेबल चीज़ें जारी होंगी, कई सारी चीज़ें वहाँ पर पहुँचनी जो है जो देरी हो चुकी है, पूरे देश में जो है वो ट्रांसपोर्टेशन जो है वो बाध्य हुई होगी, उससे कितना नुकसान हुआ होगा, दवाइयाँ टाइम पे नहीं पहुँच पाएंगी, खाद्य पदार्थ टाइम पे नहीं पहुँच पाएंगे, ज़रूरी सामान टाइम पे नहीं पहुँच पाएगा। और अभी देखिए इस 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 रोड पे तो एम्बुलेंस भी जो है वो नहीं निकल पाई। तो मैं आपको ये बता दूं कि कल एक बहुत ही भावुक, बहुत ही जो है एक भावुक होने वाली घटना थी। एक जो है फैमिली अपने जो है वो डेड बॉडीज अपने परिवार के एक सदस्य के लेके आ रही थी, उनको रास्ता नहीं दिया गया। वो इसलिए नहीं दिया गया क्योंकि आगे रास्ता था ही नहीं, तो उनको कहाँ से घूम के जाना, आप उनकी मनोदृष्टि आप समझ सकते हैं कि उनकी परिस्थितियाँ क्या होंगी, वो किस मानसिक दबाव में होंगे या किस तरह का मानसिक उनका वो भावनात्मक उसमें होंगे, और वो यहाँ से रास्ता रोक के कितने घंटों से वो सफर करते आ रहे थे और फिर उनको हिमाचल की तरफ जाना था। ये रास्ता जो है वो सीधा जाता भी है, तो वो जो है परेशान हुए, रोने लगे वहां पर। तो इस तरह की परेशानियां आम लोगों के लिए ना हो, जबकि कोई भी नेता आके अगर बात करता है तो यही कहता है कि आम लोग हमारे साथ हैं, हम उनको परेशान नहीं करना चाहते, जवान हमारे देश के हैं, हम उनको परेशान नहीं करना चाहते, और यहाँ जो है किसान जो है वो आ, आ, हमारे देश के हैं, उनको परेशानी, लेकिन एक दूसरे को तकलीफ तो हो ही रही है, एक दूसरे को तकलीफ देकर जो है कोई हल नहीं निकल पाएगा। इसी तरह की परिस्थितियां रहेगी और हम जो है वो नहीं मनवा पाएंगे कि हमारी जो मांग है वो जेन्युइन है, हम जो बोल रहे हैं वो जेन्युइन है। इसका एक तरीका होता है, डायलॉग्स एक तरीके हैं जिससे हो सकेगा ये सारी चीज़ें हों। और हम भी अपने माध्यम से ये ज़रूर कहना चाहेंगे कि हर एक चीज़ का सॉल्यूशन होना चाहिए। अगर इस तरह की कंडीशंस होंगी, शरारती तत्व आएंगे तो हर जगह पॉल्यूशन ही फैलेगा, चाहे वो इमोशनल पॉल्यूशन फैले, चाहे वो आप फिजिकली रोड्स को जो है वो बंद कर लीजिए, उनको जो है बाध्य कर दीजिए, बाउंड कर लीजिए पूरी पूरी स्टेट को। अब फिर दोबारा देखिए यहाँ लाइनअप हो रही है पुलिस, तो ये देखिए कि इस तरह से भीड़ को नियंत्रण करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अब दोबारा भीड़ यहाँ पर देखने को मिल रही है, दूसरी तरफ भी, अंबाला की तरफ भी यहाँ पर, तो शायद पुलिस फिर लाइन अप हो गई है। तो ये सारी चीज़ें हैं कि किसान नेताओं को अभी आना चाहिए और एक सॉल्यूशन की बात करनी चाहिए, सॉल्यूशन ही सामने रखने चाहिए और उनको ये साफ कर देना चाहिए कि जो है हमें पहले भी कई, कई सारे आंदोलन हुए हैं।
Zee News.